इस वीडियो में मैं ये समझने और समझाने की कोशिश करूंगा कि बाइनोमियल में ये जो बाइनोमियल कोफिशिएंट है और उसमें जो कॉम्बिनेटोरिक्स जो है वो क्यों इस्तेमाल होते हैं, मतलब ये आता ही क्यों है। और इस मकसद के लिए मैं अलग-अलग रंग बहुत सोच समझकर जानबूझकर इस्तेमाल करूंगा। तो मैं ए प्लस बी क्यूब, अ, का एक्सप्रेशन यहाँ पर एक्सपेंड करूंगा बाइनोमियल एक्सप्रेशन को। तो ए प्लस बी क्यूब क्या होता है, वो होता है दरअसल A plus B multiplied by, अब मैं कलर स्विचिंग करूंगा और याद रखिए अब की बारी मैं कलर्स या जो रंग है वो जानबूझकर खास तरह के इस्तेमाल कर रहा हूं, plus multiplied by A plus B, और फिर ये मैंने लिया एक हल्का सा ब्लू, ये आ गया और ये आ गया A plus B, A plus B. अब मैं डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी इस्तेमाल करते हुए सबसे पहले क्या करूंगा, ये जो येलो वाला ए है इसको मैं मल्टीप्लाई करूंगा ए प्लस बी और ये ब्रैकेट ना, ये ब्रैकेट के अंदर ये मैं इसका ग्रीन थोड़ा सा डिफरेंट आ गया था, इसको सही कर दूं, A plus B multiplied by और ये अब आएगा plus B times times A plus B, ये ग्रीन वाला, एक तरफ से येलो वाला और दूसरी तरफ से ग्रीन वाला, और ये पूरे का पूरा मल्टीप्लाई होगा किसके साथ, ब्लू वाले ए प्लस बी के साथ। अब एक बार फिर हम डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी इस्तेमाल करेंगे और इसको एक्सपेंड करेंगे। तो ये पहले हम अंदर वाले को एक्सपेंड करेंगे तो ये होगा yellow A multiplied by green A. याद रखिए ये रंग मैं खास वजह से इस्तेमाल कर रहा हूँ और मुझे मालूम है कि इसमें मुझे थोड़ा टाइम लगेगा, लेकिन आपको समझ में आ जाएगा कि ये आखिर चक्कर क्या है बाइनोमियल एक्सप्रेशन के साथ। ये फिर येलो ए, फिर ग्रीन बी, ग्रीन बी, फिर उसके बाद plus plus yellow B, yellow B, yellow B times times green A plus yellow B, एक बार फिर, और ग्रीन बी, ग्रीन बी। ये हमने अंदर का जो एक्सप्रेशन था इसको सॉल्व कर लिया, सिंप्लीफाई कर लिया, और उसके बाद ये बाहर के लिए हमारे पास ये ए प्लस बी, ये ब्लू वाला हमारे पास है। अब हम डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी इस्तेमाल करते हुए इसको भी मल्टीप्लाई करेंगे इनके साथ, इनके पहले ब्लू वाला ए सबसे मल्टीप्लाई होगा, फिर प्लस के साथ बी जो है वो सारे के सारे अंदर के जो टर्म्स हैं उनके साथ मल्टीप्लाई होगा। तो एक बार फिर येलो ए, फिर ग्रीन ए और फिर ब्लू ए। ये आ गया ब्लू ए। ये ये ब्लू थोड़ा सा डार्क हो गया, लेकिन उम्मीद है आप समझ रहे होंगे, आपके लिए ट्रैक करना, नजर रखना आसान होगा। अब उसके बाद ये बीच वाली जो टर्म है इसके साथ येलो ए, फिर ग्रीन बी, ग्रीन बी और फिर ब्लू ए, ब्लू ए। लीजिए ये आ गई <clears throat> दूसरी टर्म आ गई। उसके बाद हम इस तीसरी टर्म पे जाएंगे, यानी कि येलो बी, ग्रीन ए और उसके बाद ब्लू ए, ब्लू ए और उसके बाद ये ब्लू वाले ए को हम आखिरी टर्म से मल्टीप्लाई करेंगे, ये हो जाएगी येलो बी, येलो बी और उसके बाद ग्रीन बी और आखिर में यह आ जाएगा ब्लू ए, ब्लू ए आ गया हमारे पास। अब बारी है बी की, तो यह जाएगा प्लस प्लस बी मल्टीप्लाई होगा और इस पहली टर्म के साथ, तो यह जाएगा येलो ए, फिर ग्रीन ए और फिर ब्लू बी, ग्रीन ए और फिर blue B, A A B. उसके बाद प्लस, फिर दूसरी टर्म की बारी, yellow A, green B, green B और फिर blue B, yellow A, green B और ब्लू बी। मुझे मालूम है बहुत वक्त लग रहा है, लेकिन बस अब हम जो हम हासिल करना चाहते हैं उसके करीब पहुंचना ही वाले हैं। फिर इसके बाद एक बार फिर तीसरी टर्म की बारी, ग्रीन येलो बी, फिर ग्रीन ए, ग्रीन ए और उसके बाद ब्लू बी, ये आ गया ब्लू बी और ये आखिर की term blue B, green B और येलो बी, ग्रीन बी और blue B, yellow B, green B और ब्लू बी। अब हमारे पास आप देख सकते हैं कि हमने पूरे का पूरा जो, जो A to the power A plus B to the power cube था, इसको हमने फैला लिया और उसको मैंने जानबूझकर अभी सिंप्लीफाई नहीं किया है, उसकी खास वजह। अब आप देखिए कि यहाँ पर मेरे पास हर टर्म में एक दो तीन नंबर्स हैं जो कि आपस में मल्टीप्लाई हो रहे हैं, यानी कि हर टर्म जो है दरअसल तीन अलग अलग टर्म्स के, तीन टर्म्स के मल्टीप्लिकेशन का नतीजा है। अब इसी तरीके से आप चाहें तो आप ये देख लीजिए कि उनमें से एक टर्म जो है वो राइट वाली है, एक टर्म मिडिल वाली है और एक लेफ्ट वाली है, और आपको हर टर्म में आपको नुमाइंदगी मिलेगी, लेफ्ट वाली की भी, मिडिल वाली की भी और राइट वाली की। अब चाहे वो ए हो लिया गया हो, चाहे वो बी लिया गया हो, यानी कि ए या बी कुछ, कुछ ना कुछ मौजूद ज़रूर है हर टर्म में। तो अब अगर आप देखें तो ये, ये हम अगर इसमें ए प्लस बी को हम आप मल्टीप्लाई कर रहे हैं इसके साथ, तो आप ये देख रहे हैं कि ये हमें सब जगह पे ये डिस्ट्रीब्यूट हुआ हुआ हमें हर ए ए प्लस बी येलो वाला मिल रहा है इसी तरीके से ग्रीन वाला जो ए प्लस बी है वो भी मौजूद है और ब्लू वाला जो ए प्लस बी है या तो ए किसी न किसी टर्म में मौजूद है या फिर बी मौजूद है। मतलब कहने का ये कि हर टर्म की नुमाइंदगी यहाँ पर मौजूद है। अब अगर मैं इसकी बात करूं, ये मैं इसको अलग कर देता हूं, ये मैं इसको अलग कर देता हूं, ये हो गया अलग। अब बात होने वाली है कॉम्बिनेटोरिक्स की, यानी कि एन चूजेस के की। तो अब आप ये देखें, हम ए या बी, हमारे पास टोटल तीन टर्म्स हैं और या यूं कहें कि तीन हमारे पास बाइनोमियल के ब्रैकेट्स हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ टर्म्स इसमें टोटल हमारे पास आ गई हैं। और अब इन आठ की आठ टर्म्स में से हम ये देखते हैं कि हम हर टर्म जो है दरअसल तीन चीजों के कॉम्बिनेशन पर मुश्तमिल है, यानी कि या तो वो सारे के सारे ए होंगे या फिर बी, या यूं कहें कि ए और बी में से कुछ ना कुछ मौजूद होगा। यानी कि ए प्लस बी की अगर टर्म है जो कि बाइनोमियल टर्म है, तो उसमें से जो तीन टर्म्स हैं उन तीनों के तीनों टर्म्स में से वो ए प्लस बी मौजूद होंगे उन तीनों के तीनों ब्रैकेट्स में से किसी न किसी से आए हुए। तो अब ये अगर मैं बात करूं एक ऐसी टर्म की जिसमें कि दो ए हो और एक बी हो, तो ये A B A, B A A और ए ए बी, ये मेरे पास एक दो तीन, यानी कि मेरे पास टोटल तीन टर्म्स ऐसी हैं जिनमें से जिनमें से तीन टर्म्स ऐसी हैं कि जिनमें जो ए स्क्वायर बी वाली टर्म्स हैं, ए स्क्वायर बी वाली मेरे पास तीन टर्म्स मौजूद हैं इसके एक्सपेंशन की शक्ल में Binomial Theorem में। और जब हम इस चीज को, इस चीज पर जब हम बात करते हैं और हम कहते हैं कि एन चूजेस के वाली बात हमने जब लिखी थी बाइनोमियल एक्सप्रेशन में, हमने इसको लिखा था, इसको इस तरह से लिखेंगे three choose three choose two. Three choose two का मतलब क्या हुआ? इसका मतलब यह हुआ कि हमारे पास तीन टर्म्स, हमने तीन में से दो सेलेक्ट किए, यानी कि हमारे पास टोटल तीन ब्रैकेट्स हैं या तीन हमारे पास तीन जगह पर मौजूद है, और उसमें से दो जगह पर हमारे पास एक ऐसी टर्म थी जिसमें कि दो ए स्क्वायर्ड हमारे पास आ रहे थे, यानी यूं कहें कि दो मरतबा ए आ रहा था। तो ये ऐसी हमने तीन में से दो चूज किए, और यही वजह है कि इस पूरे के पूरे एक्सप्रेशन को जब हमने लिखा तो ये हमने तीन में से दो मुंतखब किए, तीन में से दो हमें चूज करने थे, इसलिए ये एन चूज के में हमारे पास थ्री चूज टू वाली आई और ये ए स्क्वायर बी के लिए हमारे पास ऐसी तीन टर्म्स आ गई। अब मैं कोई मैथमेटिक्स नहीं लड़ा रहा, बल्कि मैं, मैं लॉजिकल एक्सप्लेनेशन की बात कर रहा हूं। तो तीन में से हमारे पास तीन चीजें, उनमें से हमको दो सेलेक्ट करनी है, या यूं कि तीन में से दो हमने सेलेक्ट किए हैं। तो इसी तरीके से अगर ए बी स्क्वायर्ड की बात हो तो इसका भी आपको पता है कि बाइनोमियल कोएफिशिएंट जो है वो थ्री होता है, यानी कि हमारे पास यहाँ पर इस एक्सप्रेशन में या इस एक्सपेंशन में हमारे पास एक दो तीन जगह पर बी मौजूद है और और हमारे पास इसमें से एक जगह पर हमने एक हमने ए इसमें से चूज किया है, तो ऐसी एक हमारे पास टर्म मौजूद है। यही चीज यानी कि थ्री चूज ए और three choose B A square B, यानी कि बाइनोमियल कोएफिशिएंट की अगर हम बात करें तो ये ए बी स्क्वायर ये आपस में बराबर होंगे, क्योंकि ऐसी ये तीनों के तीनों जो, जो, जो टर्म्स हैं ये दरअसल ये सिमेट्रिक हैं, एक दूसरे के बराबर हैं। और हम जब एन चूज के या यूं कहें कि थ्री चूज टू या थ्री चूज वन की बात करते हैं तो उसकी बुनियाद पर यह फैसला होता है। अब मैं इस एक्सप्रेशन को एक बार फिर लिखूं, three choose zero A cube B to the power zero plus three choose one A to the A squared और बी की power one plus three choose two, three choose two A की पावर वन और बी स्क्वायर्ड हो गया प्लस थ्री चूज थ्री और उसके बाद ए की पावर हो गई जीरो और बी की पावर हो गई क्यूब, यानी ये मैक्सिमम तक पहुंच गया। तो इसका क्या मतलब है, इसका थ्री चूज थ्री का मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि आपके पास ऐसी कितनी टर्म्स हैं कि जिनमें से आपने ये तीन अलग-अलग वेज या तीन अलग-अलग तरीके, तीन अलग मवाक़े, कितने मवाक़े ऐसे मौजूद हैं कि जिनमें आप इन तीन में से तीनों के तीनों को सेलेक्ट कर सकते हैं। तो ऐसा आपके पास सिर्फ एक ही मौका आ रहा है, यानी कि आपके पास सिर्फ एक चीज ऐसी है जहां पर ये तीनों के तीनों टर्म्स जो कहें कि कोफिशिएंट जो एक जैसे हो। इसी तरीके से थ्री चूज जीरो का मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि इस कैसे कौन से ये तीन चीजें आपके पास हैं और इसमें से आपको बी बिल्कुल भी मुंतखब नहीं करना है, क्योंकि बी बिल्कुल भी मौजूद ना हो जिन टर्म्स में, तो वो आपके पास सिर्फ एक टर्म ऐसी है, इसीलिए थ्री चूज जीरो का मतलब हुआ ये एक ए क्यूब वाली टर्म। तो ये दरअसल ये एक टर्म ये है मौजूद थ्री चूज थ्री वाली। इसी तरह से ये थ्री चूज वन में हमने ये हमारे पास तीन कॉम्बिनेशंस ऐसे मौजूद हैं, यानी कि तीन पॉसिबिलिटीज ऐसी मौजूद हैं, तीन यूनिक हमारे पास कॉम्बिनेशंस ऐसे मौजूद है कि जहां पर ए क्यूब ए स्क्वायर्ड बी हमारे पास मौजूद है, एक दो और ये तीन, ये तीन कॉम्बिनेशन आप देख सकते हैं ये हमारे पास मौजूद है। मुझे बहरहाल उम्मीद है कि मैंने आपको बहुत ज़्यादा कंफ्यूज नहीं किया और सिर्फ ये समझाने की कोशिश की है कि जब हम Binomial Theorem की और बाइनोमियल एक्सपेंशंस की बात करते हैं तो उनमें ये बाइनोमियल कोएफिशिएंट्स कहाँ से आते हैं और इसका परम्यूटेशन और कॉम्बिनेशन के साथ ताल्लुक क्या है। बहरहाल आपसे अगली वीडियो में मुलाकात होती है। बहुत बहुत शुक्रिया।